अब ये तक हमने कुछ structure देखें लेकिन आप ये वाला structure देखो H2S2O3 भाई एक बार बताओ मुझे इस वाले structure के अंदर खुछ से बताओ थोड़ा दिमाग लगाओ आपके बास जो दिमाग है अच्छे से आप यूज करो उसको और मुझे बताओ इसके लिए oxidation state कितने आएंगी message करके बताओ oxidation state कितने आएंगे बच्चो एक बार बता दो calculate करो 6-2 कितना 4 by 2 plus 2 calculate करके बता oxidation state कितने हैंगे इसकी maximum कितने होती है sulfur की plus 6 अरे सर यह case तो आपने पढ़ाया था calculated is very very small than maximum तो सर definitely इसमें double bond होगा अरे सर याद आ रहा है double bond तो पक्का होगा सर लेकिन कहां पे double bond दू में देखो ना H2S2O3 double bond दू तो दू कहां पे तो sulfur देख लो दूसरा sulfur देख लो आरे दो sulfur की बीच में double bond मजा आ गया सर कितने oxygen बचे तीन बचे 1 2 3 hydrogen जोड़ दो होगा है clear this is the thio thio acid thio sulfuric this is thio क्योंकि इसमें यह वाली linkage समझ में आया सबको थायो हां थायो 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 सल फ्यूरिक acid यह याद रख ले ना यह थायो acid याद रख ले थायो acid ठीक है यह वाला समझ में आया सबको पूचेंगे इसमें कितना एसस बॉण्ड है तो याद रख न इसके अंदर एसस लिंक के छे बोलो clear है सबको oxidation state आप calculate करके check कर सकते हो सर इसको break कर दो break कर दो break कर दो सीधे आपको answer पता चल जाएगा plus sorry plus 6 कैसे आप देखो oxidation state कितने आएंगी बता अब कुछ से बता oxidation state कितने आएंगी आप देखो यहाँ पर चेक करो कि अब यहाँ पर चेक करो oxidation state सर देखो मैं पता तो minus 1 कि प्लस वान सर माइनस टू कि प्लस टू बहुत खतरनाक चीद पढ़ा रहा हो में बहुत ही ज्यादा माइनस टू प्लस टू आपको पूरे आपके मतलब कि लियर हो जाएगा कि मैं क्या पढ़ा रहा हूं किस लेवल के पढ़ा रहा हो पी यह ब्रेक कर दो माइनस वन प्लस वन अब खुद से बताओ एक सलफर पे कितना चार्ज है इस वाले सरफर पे कितना चार्ज है बताओ जल्दी दो तीन और एक चार है या नहीं बोलो जल्दी इस वाले सलफर पे टोटल चार्ज कितना आया बताओ जल्दी मेसेच करके इस वाले सलफर पे कितन से आता है कि बहुत अच्छे से देखो है एच टू एस टू ओ थ्री सर्जी एस डबल बॉंड एस ओ ओ ओ एक मिनिट रुख जाओ एक मिनिट रुख जाओ यहां पर ओ यह तक की बाते बस एक मिनिट रुख जाओ अब मुझे बता इसके उपर आएगा सर प्लस फोर आएगा और इसके आएगा जिरो अर्य यह failed ठेट होते है beg kit बैस टेट होते हैं लेकिन ऑद राखने को एड़us करुख और बाता मिनिट दो से तो आपका अंसर आघा वलटू प्लस टू से आपने प्लस टू निकमा बीएग अट्चुम्झे में USA昨 नंबर है यह जो average होता है न बच्चो, सपो चार sulfur है, तो हम divide by 4 करेंगे, oxidation state का जो average होता है उसको हम बोलते है oxidation number, लेकिन आपके level को ये भी चीज़े सही है, this is oxidation state of this sulfur, समझ में आया भी, आपसे particularly question पूछा, भाई, खतरना question पूछता है, examiner बता रहा हो में, वो बोलेगा, sulfur के oxidation state निकालो, और B, कोई बच्चे पागल हो जाते है, पागल, एक की 0, दूसरे की plus 2, एक की 0, दूसरे की plus 4, एक की plus 2, दूसरे की plus 2, एक की 0, दूसरे की plus 3, अब बता option, clear option sir, आपका B option आईगा, ऐसे question, इसलिए तो मैं बता रहा हो, अगर आपको आबीरा होगा ना, मैं बता रहा हो, मानलो पहले भी पड़ाई लेकिन कुछ चीजे चूट जाती है जो कि दीरे-दीरे question answer के तुरू cover हो जाती है बोलो clear है सबको इसलिए honestly lecture करो बोलो clear है सबको एक sulfur 0 दूसरा sulfur हाँ बहुत मज़ा है आपको आपको मज़ा आया सुनो अभी और मज़ा आएगा अगर ऐसा दिख जाए ना h2 h2 s4 sorry h2 s3 देखो हाँ अब यह वाली चीज़ समझो s3 o6 देख ना अगर इस तरह का कुछ system दिख जाए ना भाई यह वाला दो और छे भाई इनको clearly याद रख ले ना इस तरह के for example h2 s4 इधर लिख देता हो h2 s2 s2 o6 s3 o6 ठीक है न बच्चो इसको ब्लैक में दिखाता हो ठीक है न मज़ा आजाएगा आपको भी h2 s4 o6 इसको ब्लैक में दिखाता हो ठीक है न o6 आप सुनो यहाँ पर देखो दो sulfur तीन sulfur यह तो सेम है sulfur चेंज हो रहे हैं लेकिन आप आपने एक चीद आपदर की क्या बच्चो यह वाली चीज फिक्स है कौनसी वाले बच्चो यह वाली हाया ना मेसेज करो रहे हाया ना तो में लेक सकता हो इसका जनरल फॉर्मूला h2 yes 2n प्लस 1 2n प्लस 1 एक मिनिट में चेक कर लेता हो बलतने होना चाहिए थोड़ी भी गलती आपके मार्क्स गटा सकती है हां स्वर एक एक से बढ़ रहा है ना सलफर एक एक से बढ़ रहा है एक्जेक्ट फॉर्मूला आपको भूक में भी मिल जाएगा देखो एन बोले तो सबस दुए और दो में एक एड़ किया तीन और एक एड़ किया मतलब समझ में आ रहा है ना आपको यहां पर आप एड़ करते जाओ सलफर को अब मैं सिधा बता रहा हूँ इन वाली सीरीज को बोलते थायो ने या थायो निक ऐसी अगर दो और छे दिख जाए ना सलफर चेंज होते रहेंगे कोई फरक ने पढ़ाएंगे इसको बोलेंगे थायो निक ऐसीड सीरीज थायो निक ऐसीड अलग जो डबल सलफर में डबल बांड होते हो अलग अब एक-एक को पढ़ेंगे हम सुनो खुद बताव रहे एस्टू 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 ओसिक्स में यार में सिंपल बता दो यार कोई ज़रूतने ऑक्सिडेशन स्टेट निकालने कभी-कभी आप क्या करते जाओ सर दो सलफर है सर एक-एक ऑक्सिजन दे दो तिनों को निकालके भी देख लो यार वह आ ना डायरेक्ट लिंकेज आएंगी इसके आप चेक कर ले ना देखो इसकी प्लस-फाय उक्सिडेशन श्टेट आएंगी जो कि मैक्जिमम से थोड़ी सी कम है मैंने बताया था मैक्जिमम से अगर कम है तो डायरेक्ट लिंकेज मतलब सिंगल वान ठीक है ना तो ये भी आप चेक कर ले ना अब इंपोर्टन बास सुनो अब मैं क्या कर देता हूँ यहां पर लिख देता हूँ एक सल्फर तो आ जाएगा एच्टू एस्ट्री ओसिक्स यहां पर लिख देता हूँ दो सल्फर अब आ जाएगा एच्टू एस्पोर ओसिक्स बाई क्लियरे सबको दो और च्छे तो कॉंस्टन रहेंगे सल्फर बदलेंगे थायूनिक एसिड सीरीज समझ में आई देखो यह वाली चीज बोलो क्लिय क्लियरे सबको मेसेज करके बताओ यार अभी आप कुछ से बता दो कुछ से बता दो क्या थायूनिक एसिड सीरीज सबको क्लियरे सल्फर की बहुत अच्छे अब काम के बाद सुनो कि यहां से क्या क्वेशन आएगा अब देखो एच्टू एस्पोर ओसिक्स की लिए ऑक्सिरेशन स्टेट का ओर्डर पुछाए ए बी सी डी जो क्वेशन डिस्क देखो यार मैं यह नहीं बता सकता कि यहां से क्वेशन आईगा लेकिन आपको रेडियो होना है हर एक क्वेशन के लिए ऑक्सिरेशन स्टेट यहां पर लिख देता हमें प्लस पायू जिरो प्लस पायू जिरो प्लस पायू जिरो प्लस पायू जिरो प्लस पायू प्लस सीक्स जिरो जिरो प्लस सिक्स प्लस 2, प्लस 2, प्लस 2, प्लस 2, बताव इनमें से कौन सा उप्शन करेक्ट है, पहले बताव बात मैं मैं डिस्कस करूँ, इस वाले के लिए, बहुत अच्छे, अब देखो मैं निकाल के दिखा, बी उप्शन करेक्ट है, देखो मैं बताताओ किस तरह से, एच्टू एसपोर ओसिक सर्थायूनिक एसिड है चार सलफरे सर्वासर मजह आ गया देखो कट कर दो जिरो जिरो यह तो जिरो आएगे बीच वाले यह भी जिरो इस पे भी जिरो इस पे भी जिरो अब यहां पे देखो एक्षिवल नकला ठाला ठाओ बीच वाले जीरो जिरो यह करेक्ट तो आएगा 2.5 समझे क्या समझे क्या भी बताओ जल्दी कि यह वाले क्वेशन हो जाएंगे आपसे थायूनिक एसिड सीरीज सारे क्वेशन हो जाएंगे आपसे मेसेज करके बताओ सल्फर का एक भी औक्जी एसिड बत्चा नहीं सल्फर के सारे औक्जी एसिड खतम सल्फर के सारे औक्जी एसिड खतम एक भी नहीं चोड़ा मेंने अब चलते फॉस्परस की तरफ यार आप फॉस्परस का जन्रल स्केलेटन मेंने बताए था यह वाला बताए था या नहीं ब बताई ता जल्ले बताओ अब आप मुझे बताओ देखो मैं सीधे बता देता हो सारे comparison में पढ़ेंगा सर एच त्री पिओ फाई ओ तरेच त्री पिओ फोर एच त्री पिओ त्री और एच त्री पिओ टू आए हाए सर स्केलेटन बना दो एक दो तिन वन टू त्री आरे मैं पहले स्केलेटन बना दो उपर वाले फार्मूले सबको क्लियर है अब यहां पे कौन सी लिंकेज होती पहले वाले में पहले वाले में सर पर ओक्सी लिंकेज होगी हाँ या ना बताओ आप खुद से बता दो पहले व घ्र lapाइल एक आयटोजन दो आइडोजन दिन र हाइडोजन नीडिन बोले यार क्लियर है इसका स्रॉक्चर आयए प्र सल्फिरिक इसेट यह कि इसका भी डिस्प्रपोर्चन होगा एक तरप यह मिलेगा एक तरप यह मिलेगा अग्याइठ देख ले ना भाई ये वाली चीज़े आप बार बार ने बताऊंगा आपको समझना चाहिए किसमें डिस्प्रपोर्शन होगा ठीक है ना नेक्ष देखो ये वाला S3PO4 देखो यार ये खुद बना दोंगे अभी खुद बना दोंगे सर देखो P 1 2 3 4 यच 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 बोलो कितना प्रोटिक है कितने हाइड्रोजन डोनेट करेगा अरे 3 सर तो इसका N फैक्टर भी 3 आएगा समझे मेसेज करो अभी इसका N फैक्टर भी 3 आएगा ट्राइ प्रोटिक मैं नहीं भूलता चीजों को मुझे याद रहता है कब एन प्रैक्टर का कंसिरर करके बढ़ाना है ट्राइ प्रोटिक आगे बढ़ता हूं मैं सर ह3PO3 ये वाला एक मिनिटा ट्राइ प्रोटिक या ट्राइ बेसिक ठीक है अब ये वाला S3PO4 S3PO3 सर देखो H3PO3 सर एक oxygen कम है बोलो क्लियर है बच्चों अब बताओ यार यहां तक की बाते सबको क्लियर है यहां तक की बाते क्लियर है सर तीन hydrogen जोड़ दो सर एक hydrogen यहां जोड़ेंगे दूसरा यहां पे अरे सर हमें अब यहां पे जोड़ना ही पड़ेगा कोई दूसरा option नहीं है कोई option नहीं है तो इसलिए यहां पे जोड़ा याद रखना phosphorus के acid के case में अब बोलो यार n factor कितना आएगा इसका बोलो ट्राइब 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 रोटे के देखो oxygen वाले आइड्रोजन देखना यह वाला मत देख लेना ठीके न तो यह डाइब बेसिक है समझे तो याद रखना कभी भी इसको देख के मत बता देना पहले आप structure निकालो उसके बाद बोलोंगे आप सर यह डाइ बेसिक है डाइ बेसिक और इसका एन फैक्टर भी दो आएगा समझे क्या अभी clear है सबको concept बोलो clear है सबको है एच 3PO3 phosphorus acid आगे बढ़ू बढ़ जाता हो क्या ही रुकूंगा मैं अभी एच 3PO2 एच 3PO2 एच 3PO2 भाई पी डबल बांड ओ कितने oxygen है दो एसर हो गए hydrogen hydrogen अरे बोलो यार monobasic है या नहीं है तो इसका एन फैक्टर भी कितना आएगा एक आएगा कल अभी सुबह वाली बाते सुबह वाली बाते clear है अभी एन फैक्टर एक की वाया इसका जो बच्चे कन्फीज हो रहे थे उनको अभी कच्चा चल गया कि oxygen वाला hydrogen दोनेट कर सकता है लेकिन hydrogen वाला कभी भी नहीं आगे बढ़ते हम आगे बढ़ते भाई एक और बिच में एक और अभी वाला बताओ यह वाला बताओ यार सबसे पहला question phosphorus phosphorus में linkage कौन से होगी message करो इसके phosphorus की maximum कितनी होती है सर maximum phosphorus की होती है plus 5 और structure में भी कितनी आ रही बताओ प्लस 5 आ रही है सर देगो 10-12-2 divided by 2 तो आपका यहाँ पे प्लस 5 आएंगी calculated maximum भी प्लस 5 यह तो इसमें आएंगी इनमें कौन सी लिंके जाएंगी और जी आएंगी ठीके रहे बताओ समझ में आ रहा है सबको कि बोलो रहे clear एक दम आगे बढ़ते सर अब देगो दो फॉस्परस बना दो तर एक फॉस्परस दो फॉस्परस सर और जी लिंकेज कितने बचे पाच बचे अरे पाच ही बचे रहा है वे कैसे ज Supase 12 में से और 25 बचे तो कर लो यार पाच एक दो तीनननगाञा अब निकाल और अब निकालो अब निकालो बोलो औक सटेट कितने आएंगे अब बताओ इससकी आक्सिरेशन स्टेट कितने आएंगी बताओ जल्दी से 12 फोर आएगी मतलब कौन सी लिंकेज मैंने बोला नहीं एक एक चीज बहुत इंपोर्टन्ट है सर फोर आएगी बोले तो सर डाइरेक्ट लिंकेज सर दो पॉस्परस के बीच में इसकी फोर आई यहने कि कम है निकाल के देखो 10 माइनस 4 देखो 12 माइनस 4 8 बाइ 2 4 तो यहां पर आजएगी प्लस 4 जो कि कम है डाइरेक्ट लिंकेज कितने आक्सिजन एच्छे तो देखो डबल बॉंड ओ डबल बॉंड ओ दो चले गई 3,4,5,6 यह हाइट्रोजन टेट्रा बेसिक समझे क्या मेसेज करो h4 p2o6 मेसेज करके बताओ क्लियरली हाया ना बहुत अच्छे बहुत ही ज्यादा अच्छे लेकिन क्या आपको याद आ रहा है मैंने ये वाला लिखा था h4 p2o5 इसको मैंने बोला था इसमें कौन सा बऊंड present होगा बताओ याद आ रहा याद आया याद आया कल बताए ता मैंने या आज ही बताए था रहा हां आजू बताए इसमें कौन सी लिंक है जोगी जल्ली बताओ लिंक है जोगी सर तो सबसे पहले POP linkage निकाल दो मैंने oxidation state की बात भी नहीं की कितने oxygen बचे चार एक दो तीन चार equally divide कर दो double bond O double bond O कितने hydrogen बचे दो बचे एक दो हो गया clear बचाओ जल्दी से आपको समझ में आ रहा है निमें एक बार oxygen ठीकाने लग गए hydrogen को जोड़ दो कि समझे और general skeleton को भूल मत जाना general skeleton को भूल मत जाना यह वाला phosphorus का बोलो यार सबको clear message कर दो अब एक बार मुझे एक बार message कर दो phosphorus के phosphorus अभी यह वाला बताओ H4 P2 O P2 O8 हो एक क्या O8 आएगा क्या पर हो एक बताओ बताओ रहे oxygen state कितने आएंगे एक मान के निकालो और maximum कितने बताओ कितने आएंगी 16 माइनस 4 12 बाइटू कितने आएंगी प्लस 6 आएंगी जो की ज्यादा है तो इसमें कोन सी linkage होगे आप खुद बता दो कितने oxygen बचे छे बचे 123 123 double bond O hydrogen को ठिकाने लगा दो क्या question था यार क्या ही पूछते एक दामिनर भी कुछ भी पूछ लेते समझे या नहीं समझे बोलो यार structure बनाना आ जाएगा सबको message करके बताओ मुझे खुद से क्या यहां तक phosphorus के सबको समझ में आये बाकि remaining आप चेक कर लेना ठीक है ना बाकि remaining आप देख लेना कुछ एक आदा दो रहे गया तो मैं बता देता हो फिर भी कि मैं एक बता देता हूं कि एक प्यो थ्री टू कि एरे सर मेटा है मेटा याद आया है कि मेटा होते साइक्लिक फॉर्म में यह बात याद आई मेसेज करो मेटा साइकलिक फॉर्म में होते हैं तो सर निकालते हैं यह प्यू फ्यू फू त्टो टाइम्स को इसको निकालते हैं सर को तो सर फ 구ose के साथ कि प्रपरइस के साथ सर देखो कितने जडिञ टोटल से ओक्षिजन तो देखो वन इसको पहले मल्टिप्लाई करके देखाओ क्या बनता है इसको मल्टिप्लाई कर दो H2 P2O6 आरे ऐसा कुछ दिख गया है आप समझ ले न आरे भाई सुनलो दो पॉस्परस और दो आइड्रोजन दिखाई देना तो याद रखने ला इसमें से तीन कॉमन निकालो ये बन जाएगा तो या तो ये वाला दे देगा एक दामिनर या तो ये देदेगा इसका मतलब मेटा होता है समझ में आया सबको मैंने दोनों भी बना के दिखा दे H2 P2O6 मेटा बोले तो साइकलिक सर अरे सर यहां से यार अभी चार बचे तो देखो 1 2 1 दोनों को दो दो आप देखो मैं क्या करता हूं समझो यार इसको मैं पूरा रॉफ कर देता हूं दो आइड्रोजन को भी ठीकाने लगाना है ना ओएच ओएच डबल बॉंड ओ यहां पे देखो अच्छे से देखो एक एक चीज चुटने नहीं चाहिए डबल बॉंड ओ सुनो अच्छे डबल बॉंड ओ चार ऑक्सिजन हो गए आपके पाच हो गए अब कितना बचा एक बचा यह इधर एक यहां से ऐसा बाउंड होगा ठीक है ना यह वाला इस इस तरह से स्ट्रक्चर होगा देखो मैं अच्छे से समझा रहा हूं यह जेको जन्रल स्केलेटन इस स्केलेटन को देखो आप अच्छे से जन्रल के ऊपर वाले क अरे बोलौ रहे क्लिर हे सबको बताव मेसेज करके कि कि यहां तक की बाते सबको क्लिर है हाया ना वहाया ना बताओ यार आप बताते ही नहीं हो आकरी का आकरी वाला ले लेता हूं ठीक है ना सिद्धे बता देता हूं सिंपल है सर एक क्लोरी ने 4 ऑक्सिजन है एक ऑक्सिजन को ओएच बाकि डबल बन डबल बन ठीक है समझे क्या है अरे कितना आसान था अर्य सर इसमेंसे एक आइड्रोजें निकालो copper cl double bond O double bond O double bond O O minus पर k הוא इस तरह से दिखता है समझे क्या भी पर klvate कैसा दिखता है समझ माँ आपको तो आप देख लेना कर शी ऐनकि मैंने भोला तो double bond form की formation के ability बढ़ जाती अब यह अब दूसरा वाला यह CO3 का देखो सर देखो बहुत आसन है कलोरी नहीं एक ओक्सिजन दो ओक्सिजन तीन अउक्सिजन एक अउक्सिजन के साथ हाइड्रोजन अब यहां पे डबल बांट ओO charter समझे मारे इस अपको जैसे जैसे कम होते इस लुन पिर बढ़ते बहुत ऐए बच्चों की बाते, मेसेज करो कि यह लो टु देखो अबी सर पहले क्लोरिन निकालो देखो मैं केसे निकले आपको भी मज़ां अब आगा सर क्लोरिन निकालो एक ऑक्सिजन ऊपर एक आप्सिजन नीचे सर एक oxygen के साथ hydrogen इसको लगा तो double bond O single bond तो देखो एक दोन तीन चार पाथ चे साथ साथ वैलन्स इलेक्ट्रोन होते ना बाई क्लोरीन के पास लोन पेर समझ में कितने आएंगे आभी यार क्लोरीन के पास वैलन्स इलेक्ट्रोन साथ होते तो आपको उस हिसाफ से जोड़ना होता है यह तो double bond आपको पता है double 2 3 3 4 पाथ 6 7 हाया ना अब यह CLO देखो संट्रल आटम आपका क्लोरीन होगा उलेक्ट्रो निएटिविटी का में ठीक है ना तो क्लोरीन है बहुत अच्छे से देखो उसके बाद एक ओहारे सर कितने लोन फेर सार वन बच्पन से तो रट्यार है क्लोरीन पेर तीन लोन पेर है व्लों क्लियर है अभी मेज़का कि सबको हाइपो क्लोरस क्लोरस इन सबका स्ट्रक्चर याद हो गया मेसेज करके बताओ कि सर हां सर याद हो गया मेसेज करो जल्दी से सब मेसेज करके बताओ क्या सबको स्ट्रक्चर क्लियर है मैंने जो नोड बेजे उसको अच्छे से देखो लेकिन जब यह वाला आप करोगे न यार यह गलती मत कर दो यार यहां पर सेंट्रल एटम आपका ऑक्सीजन होगा समझ में आया सबको एक तरफ है फ्लोरिन अरे वाटर की तरह स्ट्रक्चर है क्योंकि आर फ्लोरिन मोनोवैलेंट होगा वो कभी दो बॉंड नी बनाएगा ठीक है ना तो इस केस में एक सेंट्रल एटम हमारा ऑक्सीजन होगा यह वाले चीज़े गल्ती मत कर देना हां ठीक है और सील ओ एच यह हुआ आला लगे एक यह तो आता है सेंट्रल एटम दोनों की तरफ यहां पे है यह दो केस तो यहां पर लोरिन तैंट लै रुतिन इंप ula में तर्म की इस वाले case में यह दो केस HOCl और HOF इन दोनों को याद रखें याद मत रखो समझो अच्छे से Central Atom हम यहां पर क्यों नहीं रख रहे क्योंकि Oxygen Divalant है सब बता हम यहां तक की बाते क्लियर है बताओ क्लियर है यहां तक की बाते क्या आपको Oxygen Curlyatt के स्ठरक्चर में कोई डाउट है अभी किया आपको oxy acid के में डाउट है किसी को भी आप देखो मैं क्या बताने जाँ आजा हो अभी जो आपके डाउट आपको रहेगा यह था देख亲ो अभी मैं पर alike Link बता रहा हOO तो जो जाना चाहते जाओ आपको गुडनाइट जो रहना चाहते हो समझो मानलो मेरे पास हाँ देखो पर ओक्सी लिंकेज निकालने का फार्मूला होता है पर ओक्सी लिंकेज बोले तो ये वाली हाँ ये वाली ओनसी वाली ये वाली लिंकेज ये वाली लिंकेज फार्मूला होता है इसको निकालने का कि कैलिकुलेटेड ओ में एक दिमम